हेलो गाइस, this is Shivam Sharma, कैसे हो सारे? और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं two D array in Java. जी हाँ, टू डायमेंशनल भी कह देते हैं और मल्टी डायमेंशनल भी कहा जाता है इस एरे को, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सो, एक रियल लाइफ एग्जांपल के साथ बताऊंगा, मेरा जैसा हमेशा रहता है, कोडिंग कहीं और से नहीं, रियल लाइफ से ही आई है। फिर why we need two D array and how it is implemented, सबसे बेहतरीन चीज जो होगी हमारी इंप्लीमेंटेशन इसकी, क्योंकि कोडिंग करने से आती है मेरी जान, वीडियो देखने से नहीं। नाउ रियल लाइफ एग्जांपल से समझेंगे। जैसे यार मैंने एक अपना बनाया हुआ था, सबसे पहले एक, अगर आपको याद हो या ना हो एक बार मैं बता देता हूँ, अगर नई वीडियो देखने वाले आए हो उनके लिए भी एक मैंने एरेज का पूरा वीडियो बनाया था, अगर चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लेना। उसके बाद टू डी एरे समझ में आएगा क्योंकि फ्लो बन जाएगा, ठीक है। अगर कहीं और से देखिए नो इश्यूज, आपको ये आना चाहिए। तो यहाँ मैंने marks one, marks two, marks three कुछ बच्चों के स्टोर करवाए थे, वहीं से मैं बताना चाहूँगा, मतलब एक ही बच्चे करवाए थे। यहाँ मैंने एक एग्जाम्पल लिया था, एग्जाम्पल क्या था कि ये पांच बच्चे हैं, ठीक है, एक क्लास में। अब एक आप सोच के देखो कि एक स्कूल मैनेजमेंट का एक आप क्या बना रहे हो या स्कूल रिजल्ट का पूरा सॉफ्टवेयर बना रहे हो, ठीक है। बहुत सारे बच्चों का डाटा स्टोर करवाना है, रिजल्ट स्टोर करवाना है। अब मान के चलो एक बच्चा है, इसमें पांच बच्चे दिख रहे हैं क्लास में, ठीक है। एक बच्चे का मैंने क्या पकड़ लिया, मैंने पकड़ लिया कि भाई एक एरे बना दिया, क्योंकि एक एरे बनाना पड़ेगा। ये वन डी एरे तो आ गया आपको, जिसे कहते हैं वन डी एरे भी कहा जाता है, जिसको सिंपल एरे बनाते हैं जो हम एक स्क्वायर ब्रैकेट के साथ। तो उसमें क्या चीज़ आती है हमारी, मैं बताऊंगा। जैसे पहले हम क्या बना रहे थे, एक बच्चे के पांच सब्जेक्ट के मार्क्स पांच वेरिएबल में स्टोर करवा रही थी। नाउ उस पांच को कन्वर्ट किस में कर दिया हमने, एक एरे में, ठीक है। तो अब पांच सब्जेक्ट के मार्क्स किस में जा रहे थे, एक एरे में। गुड, तो हमें अब जरूरत नहीं पड़ी। हमने क्या किया, अब लेट सपोज एक कॉलेज के अंदर या एक स्कूल के अंदर एक हजार बच्चे हैं। अब एक हजार बच्चों के क्या आप एक हजार एरे बना रहे होगे, हर उस बच्चे के नाम से बना रहे होगे क्या एरे? नहीं, इसमें आ जाता है टू डी एरे। तो यहीं पे एक आंसर है अपना, why we need two D array, क्योंकि हमें स्पेस और ज्यादा चाहिए, ठीक है। स्पेस के साथ हमको कॉम्प्लेक्सिटी कम चाहिए, यानी कि एक ही स्पेस में ऐसा कुछ हो जाए कि सेम टाइप का डाटा स्टोर हो जाए। तो अब क्या कर सकते थे, अभी एक बच्चे के मार्क्स स्टोर हो रहे थे, अब बहुत सारे बच्चों के मार्क्स स्टोर करने हैं हमको। तो हम क्या करेंगे, एक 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 बच्चे का एरे नहीं बनाएंगे, हम क्या बनाएंगे, एक एरे बनाएंगे बहुत बड़ा, उसमें छोटे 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 मतलब बहुत सारे एरे बना देंगे, ठीक है। तो ये कुछ समझ में आया। अच्छा, ये और कैसे समझ सकते हो, एक और एग्जांपल लूंगा, बिल्कुल सिंपल सा, जैसे दिख रहा है आपको, ऐसे कुछ हमारा मैट्रिक्स भी दिखता है। तो देखो, जैसे एक कप कबोर्ड है हमारी, बुक सेल्फ आ गया मान लो। बुक सेल्फ को क्या करना है, बुक सेल्फ में ये देखो, जैसे वन डी एरे क्या था हमारा, वन डी एरे था कि एक पूरी लाइन और उसमें छोटे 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 जो हमारी वैल्यू पड़ रही थी उनके छोटे छोटे डब्बे, ठीक है। तो मतलब छोटा छोटा स्पेस। तो ये हमारा क्या मान लो एक एरे था हमारा ये वाला, और इसमें एक दो तीन चार पांच अगर हमारे सेल्फ है, यानी पांच वैल्यूज आ रही थी। अब क्या हो गया, इसी की एक दो तीन चार पांच, तो इनको कहा जाता है रोज और इनको कहा जाता है कॉलम्स। ऐसी हमारा टू डी एरे डिवाइड हो गया। टू डी एरे की सेम ऐसी मैट्रिक्स बनेगी जिसमें हमारा ये क्या हो जाएगा, ये हमारी रोज आ जाएंगी ऊपर से नीचे तक, जिसमें मान लो ये हमारा खुद में एक वन डी एरे है, ठीक है, खुद में एक एरे वन आगे ये वाला, ये एरे एक, एरे वन मतलब array one, array two, array three, array four, array five, six, seven, eight, और फिर उसके बाद भी है। तो ये एरे के अंदर एरे चल रहा है, ठीक है। अब इसको ऐसे समझना है, ये रोज हो गई हमारी, ये कॉलम्स हो गए, ठीक है। अब ये चीज क्या क्लियर है, सेम। अब इसको जब मैथमेटिक्स से समझने की कोशिश करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा। अगर मेरे को रीड करना होगा तो मैं क्या कर, रीड कर पा रहा था पहले वैल्यू को, एरे ऑफ जीरो पहली वैल्यू दे रहा था, एरे ऑफ टू दूसरी वैल्यू दे रहा था, एरे ऑफ थ्री तीसरी वैल्यू दे रहा था। इस बार तो ऐसा कुछ नहीं है। इस बार क्या है, एरे के अंदर एक और एरे है, यानी कि हमने क्या हमारी एक मैट्रिक्स बना दी, ये हमारी रोज थी, तीन हमारी रो, तीन रो हो गई, यानी कि row zero, row one, row two, zero से ही शुरू होती है, तो समझ में आ गया। सीपीयू खाली है तो जीरो, और जीरो एम्प्टी से शुरू हो गया, कॉलम जीरो वन टू, ठीक है, तो तीन कॉलम हो गए। अब ये मेरा तीन से शुरू हो गया। Now read कैसे करोगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि सिंपल एरे जब डालते हो तो वो ऐसा कुछ देता है जो हमको भी नहीं पता होता, तुमको भी नहीं पता होता है, जो मशीन को पता होता है, तो हमको वो नहीं जाना, हमको वैल्यू चाहिए। जैसे मैंने दस डाली है, ठीक है, मान लो फर्स्ट रोल नंबर वाले बच्चे के फर्स्ट सब्जेक्ट में दस नंबर है, तो मान अब उसको कैसे लेना है, तो जैसे हम पढ़ पा रहे हैं फर्स्ट रोल नंबर वाले बच्चे के फर्स्ट सब्जेक्ट में जीरो नंबर है, तो ऐसा तो कुछ होता नहीं है वैसे, ना हो भी सकता है। तो जीरो जीरो, जो फर्स्ट रोल नंबर कहाँ पे है, जीरो जीरो, पहली वैल्यू कहाँ पे मिलती थी हमारे को, जीरो पे, सेम, तो रो का जीरो और कॉलम का जीरो, यूं मानना पहला रो फिर दूसरा कॉलम, फिर रो फिर कॉलम। तो पहली रो में कितनी कितनी वैल्यू हो गई हमारे पास, तीन वैल्यू हो गई। दूसरी रो में भी हमारी अब दूसरी रो वन हो गई और तीन वैल्यू जीरो वन टू, ऐसे ही हमारे को मैट्रिक्स बन गया। यही हमारे को क्या है टू डी में इंप्लीमेंट करना है। सोचो अब टू डी में इंप्लीमेंट कैसे करोगे, ठीक है। अब सोचा कुछ नहीं सोचा, ठीक है, अब सोच नहीं पा रहे हो तो कोई बात नहीं, हम सीधा कोडिंग ग्राउंड पे चलते हैं अपने, और वहां मैं आपको बताता हूं कि कैसे होंगी चीजें। Let's go now. अब ये तो हमारा मार्क्स जो हमने कर रहे थे, एक एक बच्चे के स्टोर करवा रहे थे, मतलब एक बच्चे के पांच सब्जेक्ट के स्टोर करवा लिए। अब क्या करूंगा मैं, पहले तो मैं बता दूं आपको दो तरीके से होगा ये एरेज, ठीक है। जैसे अपना सिंपल एरेज भी हो रहा था, वैसे टू डी एरे भी दो तरीके से है। अब एक जो एरे सिंपल वाला है, जो हम अब ये स्क्वायर ब्रैकेट वाला काउंट मत करना, वो न्यू वाला, ठीक है, int square bracket square bracket, इसमें लगेंगे दो स्क्वायर ब्रैकेट, ठीक है।
उसके आगे आप क्या कर दोगे, एरे का नाम लिखोगे, तो माई टू डी एरे, जिसे क्या जाता है Two-Dimensional array भी कह देते हैं और टू डी एरे भी कह देते हैं, ठीक है, और मल्टी डायमेंशनल एरे भी कहते हैं क्योंकि एक से ज़्यादा डायमेंशन है, सीधी बात है। और क्या कह देंगे इसको, अब देखो इसमें मैं वैल्यू कैसे डालूंगा, ठीक है, दो तरीके, एक जो हम मैंने बताया था अपना ब्रैकेट्स के साथ, ठीक है ना, करली ब्रेसेस के साथ, तो वो वाले पे आ जाते हैं सबसे पहले। तो अभी जब आपको समझ नहीं आएगा कुछ ऐसे मैं डालता हूं, see one comma two comma and two comma three, ठीक है। अब देखो अब मैंने ये कुछ रखा है, क्या आपको ये समझ में आ रहा है? नहीं आ रहा होगा, ठीक है, मुझे भी पता नहीं आ रहा होगा क्योंकि जब मेरे सामने भी ऐसे सामने जब कोड आया था तो मेरे को भी समझ नहीं आया होगा। लेकिन इसको अब one D one D array में कन्वर्ट करता हूँ, फिर आपको समझाऊंगा कि कैसे आएगा समझ, ठीक है। तो जब यहाँ से तोड़ा मैंने और इसको मार दिया इंटर टैब, ठीक है, कॉमा, और ये हो गया मेरा एरे फाइनल। सी अब देखो इस चीज को आप पढ़ भी पा रहे हैं। हमारा क्या है, एक दो स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब क्या होता है एक, और चार स्क्वायर ब्रैकेट यानी कि दो ओपन दो क्लोजिंग का क्या हो जाएगा टू डी एरे, ठीक है। वन डी एरे यहाँ पे खत्म होता है, टू डी एरे यहाँ, इसके बाद एक और आ जाता है थ्री डी एरे भी आ जाता है ऐसे ही, ठीक है। ये सिलसिला चलता रहेगा। अब वैल्यू कैसे डाली है इसमें ये समझना है। तो पहले जो मेरे करली ब्रैकेट्स के अंदर एक एक वैल्यू डलती थी, ठीक है, तो जो मेरी वैल्यू पहले सिंपल जो एरे में डलती थी वो कैसी कुछ इस तरीके की डलती थी, वन कॉमा टू कॉमा थ्री, कुछ इस तरीके की वैल्यू डलती थी क्या मेरी वन डी एरे में, ठीक है, या वन डी एरे कह दो या जो हमारा सिंपल एरे होता था, ठीक है। नाउ इसको जरा इधर खिसका के लाते हैं। अब ऐसे वैल्यू डलती थी, ऐसी समझनी है तो फर्स्ट वैल्यू की जगह इस बार मेरा क्या डल गया, फर्स्ट एरे डल गया, ठीक है। तो मेरी इस ये जो मेरी वैल्यू डलनी थी इसकी जगह मेरा क्या डल गया, ये वाला मेरा एरे डल गया, ये मेरा एरे वन है, ठीक है। ऐसे समझना ये मेरा क्या डल गया, अब एरे वन डल गया फर्स्ट वैल्यू की जगह, तो और दूसरी की जगह मेरा क्या डल गया, एरे टू, ठीक है। तो एक बड़ा एरे था उसके अंदर छोटे छोटे एरे थे, तो जैसे मैंने आपको बताया एक बड़ा सा सेल्फ उसके अंदर छोटे छोटे सेल्फ, ठीक है। नो अब इसको रो और कॉलम से ये क्या होता है हमारा एक्सेस होता है। जब मतलब मान लो प्रिंट वही वाला सिंपल, अब प्रिंट करवाऊंगा एक्सेस करूंगा तो माई टू डी एरे, ठीक है। अब टू डी एरे में जब पहले सिंपल डालते थे तो हम क्या डालते थे, जीरो डाल देते थे, ठीक है, या वन टू थ्री ऐसे पोजीशन डालते थे। इस बार हमने क्या कर दिया, हमने जो पोजीशन अभी दी है वो एरे की पोजीशन दी है। अपना एक, एक और एरे था ना, तो एरे वन या एरे टू की पोजीशन, तो ये हमारे कौन से की पोजीशन है, एरे वन की पोजीशन। तो इसको अगर मैं जब प्रिंट करवाऊंगा तो ये मेरा एरे वन की पोजीशन देगा, ठीक है। अब मैं मेरे को चाहिए एरे वन का वन फर्स्ट एलिमेंट, यानी कि फर्स्ट एलिमेंट के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, जीरो। अब ये मेरे को क्या देगा, एरे वन की वैल्यू देगा, ठीक है, एरे वन की वैल्यू प्रिंट करके देगा। क्या सच में ऐसा देगा? तो मैं आपको इसको थोड़ा ऐसे दिखाऊंगा, ठीक है। अब ये क्या देगा मेरे को, एरे वन की वैल्यू। सेव करता हूँ कोड को, रन करके आपको दिखाता हूँ क्या बेहतरीन सा मेरा आउटपुट आता है, ठीक है। सी देखो इसने क्या दिया मेरा माई टू डी एरे, मैंने जो फर्स्ट एरे था उसका इंडेक्स दे दिया, मतलब जो मुझे भी समझ में आया आपको भी नहीं आ रहा हमेशा की तरह, लेकिन मेरे को क्या चाहिए था, वन चाहिए था फर्स्ट, ठीक है। वन टू थ्री है ना, टू थ्री, तो ये कंफ्यूज मत होना, ये वाला वन है। इस वाले वन को एक्सेस कैसे किया, पहले फर्स्ट एरे पे आया, फर्स्ट एरे पे कैसे आ गया, जीरो से आ गया, और हमेशा जीरो फर्स्ट वैल्यू कहाँ से शुरू होती है, जीरो से, ठीक है, एम्प्टी से। फिर मेरे को फर्स्ट वैल्यू चाहिए थी उस एरे की, तो मैंने यहाँ डाल दिया, तो यहां तक मेरा क्या आया था, एक एरे निकला, ठीक है। ये था मेरा एरे जो मेरा उसके अंदर है, किसमें, एरे के अंदर है, और ये मेरी एरे की वैल्यू है, ठीक है, एरे की, ओके, एरे की वैल्यू, ठीक है। ये कौन से एरे की वैल्यू है, जो मेरे इनसाइड एरे है, ठीक है। तो एरे की वैल्यू वन है और एरे का एड्रेस वो वाला है। अब मेरे को अगर चाहिए ये वाला थ्री चाहिए, तो ये किस पे है मेरे, जीरो और वन, ठीक है। ये मेरा जीरो, ये वाला मेरा कहाँ पे स्टोर है, मेरा जीरो पे, और ये वाला मेरा कहाँ पे स्टोर है, वन पे, ठीक है। नाउ अब इसकी वैल्यू चाहिए तो ये वन फर्स्ट एरे हो गया मेरा, वन पे आ जाओ यानी कि, और इसकी वैल्यू चाहिए तो ये वैल्यू जीरो पे थी, हमेशा जैसे एरे पढ़ते हो ये जीरो पे, और ये वाली वैल्यू कितने पे आ गई, वन पे, तो ये वन और वन, यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन कॉमा वन, ठीक है। और ये एरे मेरा कौन सा हो जाएगा, वन। Now save करूंगा कोड को, तो ये मेरा एरे सेकंड, देख रहे हो एड्रेस भी चेंज हुआ और एरे की वैल्यू भी, ठीक है। तो एरे की वैल्यू इस बार क्या हो गई मेरी, थ्री आ गई, ओके। Now इसको प्रिंट कैसे करवाओगे, ठीक है, यूजिंग आप फॉर लूप प्रिंट करो पूरे का पूरा एरे, और फिर ट्राई करना, बाकी आगे के लिए देता हूँ, वो आगे वीडियो बढ़ जाएगी। इसमें मैं सेकंड मेथड और डिस्कस करना चाहता हूँ, पहले वो करूंगा, तो बहुत ईजी होता है अगर वो कर चुके हो आप, ठीक है ना। अगर मेरी पहले वाली वीडियो देखी एरे की प्रिंटिंग की तो। नाउ ये था मेरा सिंपल जो एरे। एक एरे और तरीके से होता है, वो कैसा होता है, इसमें जैसे डालोगे int square bracket square bracket और स्क्वायर ब्रैकेट बाद में भी लगा सकते हो, माई टू डी, और इसमें कर देते हैं एरे, ठीक है। अच्छा, केस सेंसिटिव होती है java प्रोग्रामिंग, तो ये ऐसे भी कर सकते हो तो कोई दिक्कत ही नहीं थी, ठीक है ना। और छोटा करते तो हमारे को दिक्कत आ जाती, दोबारा डिक्लेयर नहीं होता, तो माई एरे वन करना पड़ता है, इसको टू करना पड़ता, ठीक है। इस बार मैं कह रहा हूँ ए न्यू के साथ, ये मेरा सेकंड मेथड है, सेकंड मेथड या सेकंड वे बोल लो, जो किसके साथ है, न्यू के साथ, विद न्यू। अब ये न्यू कैसे, न्यू करना है आपको और इसमें डालना है इंट, जहां मैं साइज डालता हूँ, है ना, न्यू इंट, और इसके बाद मैं डालूंगा पहले एरे की जो मेरे जो अंदर वाले एरे है, जो मतलब बाहर वाला एरे है उसमें कितनी रोज होंगी, तो यहाँ डाल जाएगी मान लो वन, ठीक है, या टू डाल लो, two by two cross two का एरे है, ठीक है। और इसमें मान लो मेरा एक ही वैल्यू को स्टोर करवा रहा है, एक का तो नहीं है, एक से ज़्यादा करनी है, इसलिए हमारा एरे है तो टू क्रॉस टू तो बना ही लो कम से कम। तो टू क्रॉस टू की जैसे मैट्रिक्स बनती थी ना मैथ्स में, वैसे ये बन गया क्या, सेम जो मैं बता ही चुका हूँ। अब इसमें वैल्यूज ऐसे तो डलती नहीं है, जो हमने वन डी एरे में भी देखा हमने, ठीक है। इसमें वैल्यूज कैसे डलती हैं, सिंपल जैसे हम एक्सेस कर रहे थे इसको वैसे ही। तो इसमें मेरे को करना पड़ेगा माई टू डी एरे। अब जब मैं अगर ऐसा चाहूँगा, ये वाला कोड कॉपी करके डालने की कोशिश, इक्वल टू में सी, देख रहे हो रेड मार्क कर दिया क्या। अब सेव कर दूंगा तो भी एरर ही देगा, लेकिन आप मानोगे नहीं तो दिखा देता हूँ, ठीक है। सी एक्सेप्शन थ्रेडमैन वगैरह वगैरह वो छोड़ो, तो प्रॉब्लम वही है इसकी कि इनिशियलाइजेशन वाली। तो इसमें क्या कर देना है, इसको काटेंगे हम और इस बार मेरे को वैल्यू डालनी है। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर मेरे को बतानी पड़ेगी किस पोजीशन में मेरे को वैल्यू चाहिए। तो मान लो फर्स्ट एरे पे, फर्स्ट एरे की फर्स्ट वैल्यू डाल रहा हूं मैं, और क्या डाल रहा हूं मैं, वन, ठीक है। Now print करके देख लोगे आप, इस चीज़ को सेमी कॉलन डालते हैं, इसी चीज़ को मैं प्रिंट करूंगा, ठीक है, एम। देखो अब रन करके दिखाता हूं मैं आपको। सिंपल मेरा क्या आ जाएगा, वो एरे थ्री की वैल्यू पुराने वाला आ रहा है, और इसकी वैल्यू मैंने जो वन डाली है ये वाली वैल्यू ये मेरी आउटपुट में प्रिंट होके आ रही है, ठीक है। तीन है और तीन मेरे मैंने ऊपर की दो स्टेटमेंट और नीचे की, ठीक है। तो ये चीज़ थी हमारी, इस तरीके से होते हैं दो मेरे। अब आपको क्या करना है, ठीक है, वो भी मैं बताता हूँ, और आपको एक चीज़ और दे दूं मैं, ठीक है। नाउ इसको जरा छोटा सा करते हैं अपन, सी एक बार होल, इसका आप ले लो सबसे पहले स्क्रीनशॉट। इसको आपको क्या करना है, ट्राई करना है। ये हमारा था पहला मेथड था जिसमें मैंने क्या कर दिया, स्टैटिक टाइप से बना दिया, ठीक है। मतलब मैंने यहाँ साइज डाला नहीं है कि कितने साइज का एरे है या क्या बनाना है क्या नहीं, मैंने सीधी वैल्यू डाल दी है। इस बार की एक वाला एरे कहाँ यूज होता है, जब यूजर इनपुट लेते हैं, ठीक है, तो ये वहां पर यूज होता है। ओके, तो हमने ऐसे यहाँ पे डलती है, यहाँ पे जब फॉर लूप चला के मैं वैल्यू डालता हूँ आराम से आई कर देता हूँ इन दोनों की जगह, तो यहाँ पे रो और कॉलम करना पड़ता है। ओके, तो उसके थ्रू हमारा क्या होता है, टू डी एरे की वैल्यूज एक्सेस भी होती हैं फॉर लूप के साथ, और यहाँ पर डलती भी हैं, इंसर्ट भी होती हैं। तो वो मैं कर लूंगा यूजर इनपुट के साथ वीडियो में। जो ये वाला मेरा काम जो मतलब इनपुट का होगा वो कहाँ पे होगा, नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।
Next night, okay next video में, ठीक है, ये वाला जो इनपुट होगा नेक्स्ट वीडियो में होगा, लेकिन आपके लिए मेरे पास कुछ है, वो क्या है, नो आपके लिए ये है कि आपको करना है सबसे पहले user input two D array using while loop, ठीक है। सबसे पहले आप एक ट्राई करो वाइल लूप से, अगर नहीं कर पाते हो तो फॉर लूप से, फॉर ईच लूप से, और मैंने जो अपने वन डी एरे में जो मैंने करवाए थे तीन मेथड करवाए थे जिसमें डॉट डीप जो स्ट्रिंग था टू डीप स्ट्रिंग, ठीक है, उसका यहाँ पे टू डी एरे में होता है, तो वहां पे भी बताऊंगा। और पूरा एरे भी आप पहले प्रिंट करने की कोशिश करो एरे को, फिर यहाँ पे मैं यूजर इनपुट सिखा दूंगा तब वाइल का कर लेना, ठीक है। तो ट्राई करो खुद, फिर बस इतना ही है, ठीक है। हमेशा की तरह ये चैलेंज था आपके लिए। बाकी मेरे को सम, लगता है कि हाँ टू डी एरे मैं समझा पाया हूँ, अगर कमेंट सेक्शन में बताना कुछ डाउट रह गया हो, बाकी इंप्लीमेंट देख चुके हो आप, ठीक है। सो मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो के साथ। ऊपर आ रही होगी अपनी प्लेलिस्ट जहां पे मैं और भी चैलेंजेस डालने वाला हूँ, क्वेश्चंस डालने वाला हूँ एरेज के, और नीचे अपनी ट्यूटोरियल पूरी जहां java का पूरा कोर्स बन रहा है, ठीक है। That's it for this video, bye bye.